Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
YouTube पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे। कनाडा और खालिस्तान की आइडियोलॉजी, इसमें क्या तालमेल है? सबसे बड़ा जो रब्त है इन दोनों बातों में, वो ये कि कनाडा एक बहुत बड़ी टेररिज्म की हिस्ट्री को अपने अंदर समोए हुए है और वो हिस्ट्री है एयर इंडिया बॉम्बिंग, और वो टेररिज्म का जो एक्ट है वो Khalistan Ideology के साथ जुड़ा हुआ है। हर रोज़ हमारी कोशिश होती है, ख्वाहिश होती है कि हम इस टेररिज्म को भूल जाएं, या हमारे यहाँ ये एक पॉलिटिकल मूवमेंट भी ऑन एंड ऑफ चलती रहती है कि हम किसी तौर से Khalistan Ideology को टेररिज्म के साथ ना जोड़ें। लेकिन सवाल ये है कि जो कनाडा की हिस्ट्री का सबसे बड़ा टेररिस्ट एक्ट था, वो तो बदकिस्मती से इसी आइडियोलॉजी के साथ डायरेक्ट भी और इनडायरेक्ट भी जुड़ा हुआ था। इसके बावजूद कि ये वाक़या बहुत साल पहले हुआ, हर साल इस वाक़या की, इस ट्रेजिडी की जो दास्तानें हैं वो दोबारा सामने आती हैं और ज़ख़म एक बार है फिर भरे हुए ज़ख़म फिर हरे हो जाते हैं। और इसके साथ साथ आए दिन ऐसी स्टोरीज छपती रहती हैं जिसमें ये पता चलता है कि ये आइडियोलॉजी अभी तक अपने कुछ वायलेंट एक्सप्रेशन के साथ भी ज़िंदा है, मगर इस आइडियोलॉजी को कनाडा में, अमेरिका में, यूरोपियन यूनियन में ज़िंदा रखने वालों का कहना है कि इसको वायलेंस के साथ ना जोड़ें, मगर क्या करें, इंसिडेंसेस कुछ ऐसे हैं। रिसेंटली एक बार फिर रिपोर्ट आई कनाडा के एक न्यूज़पेपर में जिसमें ये कहा गया कि इस आइडियोलॉजी से जुड़े हुए कुछ लोगों को नो फ्लाई लिस्ट में कनाडा की सरकार ने रखा हुआ है। बहरहाल वो अफराद कोर्ट गए हैं और देखिए कोर्ट क्या डिसीजन करता है।
अब मैं अपने इस दुख की तरफ आता हूँ कि एक पंजाबी होने के नाते मैं भी इस बोझ को उतना ही शेयर करता हूँ जितना कोई पंजाबी और कर सकता है, ख़ास तौर पर मेरे जो पंजाबी Sikh बहन और भाई हैं। मैं ये बात पंजाबी में करना चाहता था, लेकिन मैंने सोचा कि हिंदी में, उर्दू में इसलिए करूं कि ये मेरे जो पंजाबी के बहन भाई हैं वो भी समझेंगे और ब्रॉडर ऑडियंस भी समझेगी। अब मेरा एक पंजाबी होने के नाते बोझ क्या है, या एक मेरी जो शेयरिंग है सबके साथ वो क्या है। मैं बार बार कहता हूं कि हम पंजाबी चार बड़े धर्मों से ताल्लुक़ रखने वाले हैं। इसके अलावा भी हमारी कई आइडियोलॉजी, छोटे छोटे कई धर्म हैं, मगर चार बड़े धर्म, जिसमें सबसे बड़ा धर्म हिंदू मत का है, हिंदुइज्म का है। पंजाबी शुरू ही मेरे पुरखों हिंदुओं से होती है, फिर उसके बाद मुसलमानों की कन्वर्जन आती है और मुसलमानों की कन्वर्जन के साथ साथ फिर बाद में बाबा नानक जी जैसी एक ग्रेट हस्ती जो उसी Hindu Civilization की लड़ी में से है, वो कुछ रिफॉर्म करते हैं, रिफॉर्म चाहते हैं और अपने अंदर की तलाश के लिए निकलते हैं और धीरे धीरे गुरु नानक जी से एक और रिलीजियस वाइब मैं कहूँगा, बड़ी खूबसूरत वाइब जो उसी Hindu Civilization के साथ जुड़ी हुई है, वो निकलती है, जो अपना खूबसूरत नाम सिखिज़्म के नाम से जानी जाती है। और फिर बहुत सालों से, बहुत दहाइयों से कन्वर्जन का जो सिलसिला था वो क्रिश्चियन कम्युनिटी के लिए भी हुआ। बहुत सारे जो हमारे Hindu Civilization के लोग थे वो उनमें से बहुत सारे धीरे धीरे कन्वर्ट होके क्रिश्चियंस भी हुए और ख़ास तौर पर यह सिलसिला ईस्ट इंडिया कंपनी के आने के बाद बढ़ा। और उससे पहले भी अगर हम देखें तो पुर्तगीज़ जो आए गोवा की साइड पे, वो भी अपनी जगह पर था, डच आए, तो बहरहाल बाहर के आने वाले लोग भारत में बहुत सारे धर्म भी लेके आए, मगर भारतीय वही रहे, हिंदू वही रहे, उनके धर्म बदल गए मगर सिविलाइजेशन वही थी। कनाडा में जब खालिस्तानी तहरीक की बात होती है तो अब मैं कुछ दहाइयों से महसूस कर रहा हूँ कि धीरे धीरे रवैया ये होता चला जा रहा है कि जो मेरे सिख बहन भाई हैं वो अपने आप को बहुत अलग थलग रखने लगे या उनकी लीडरशिप उनको अलग थलग रखने की कोशिश कर रही है। मैंने अभी जो तमहीद बांधी उसमें कहने का मकसद ये था कि मेरे सिख बहन भाई हों, हिंदू बहन भाई हों, क्रिश्चियन बहन भाई हों, मुस्लिम बहन भाई हों, जो पंजाबी बैकग्राउंड के हैं, जिनकी एथनिसिटी पंजाबी है, वो सब पंजाबी हैं। पंजाबी कोई अलग से पाकिस्तानी पंजाबी नहीं होते या क्रिश्चियन पंजाबी नहीं होते या हिंदू पंजाबी नहीं होते या सिख पंजाबी नहीं होते। हम सब पंजाबी हैं। हम सब के धर्म डिफरेंट हैं, हम सब की फेथ क्लब डिफरेंट है और उनमें ख़ास तौर पर जो सिख बहन भाई हैं उनका जो धर्म है, उनका जो फेथ क्लब है, वो तो कोई बहुत डिफरेंट भी नहीं है मेन सिविलाइजेशन यानी Hindu Civilization से। दुनिया के किसी हिस्से में जाके वो बसते हों, कनाडा में रहें, अमेरिका में, यूरोप में, ऑस्ट्रेलिया में, दुनिया में कहीं भी सिख बहन भाई रहें, वो अपनी हिंदू लीनिएज से किसी सूरत पीछा नहीं छुड़ा सकते, ना ही वो छुड़ाना चाहते हैं उनकी अक्सरियत, ना ही उनको चाहिए। लेकिन ये फिर तकसीम क्यों चली आ रही है? ये तकसीम इस वक्त बहुत गहरी है, कनाडा में इसकी गूंज बहुत ज़्यादा है। और जब मैं मुस्लिम फेथ क्लब का पंजाबी, जब मैं कभी अपने सिख बहन भाइयों से सुनता हूँ और ख़ास तौर पर वो जो Khalistan Ideology की बात करते हैं, वो कहते हैं कि ये आइडियोलॉजी है हमारी, हमारा फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, हमें ये बात करने दें और हमें इस बात का हक है। मैं उनसे कहता हूँ चलिए, एक जर्नलिस्ट होने के नाते मैं आपका ये हक तस्लीम करता हूँ, बशर्ते के इसके साथ किसी किस्म का डायरेक्ट या इनडायरेक्ट वायलेंस जुड़ा हुआ ना हो। लेकिन ये आपका एक पॉलिटिकल हक है। ये पॉलिटिकल हक कनाडा में क्या मैटर करता है? एक फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। इसका जो स्टैंड है वो तो भारत में जाकर आप एक रियासत बनाने की बात करते हैं, अलग मुल्क बनाने की बात करते हैं। मैं तो भारत साल में एक बार तो जाता ही रहता हूँ और पंजाब भी जाता रहता हूँ। मुझे तो पंजाब में किसी किस्म की ऐसी मूवमेंट नज़र नहीं आती, ऐसी फ़ज़ा नज़र नहीं आती कि वहाँ के पंजाबी सिख बहन भाई अमृतसर में रहते हों, जलंधर में हों, पटियाला में हों, लुधियाने में हो, कहीं पर भी हो, मुझे तो कोई ऐसी बात सुनने और देखने को नहीं मिलती। हत्ता कि इस वक्त की जो पंजाब की कांग्रेस सरकार है, कैप्टन महेंद्र सिंह साहब की क़यादत में, वो ख़ुद खालिस्तानी एलिमेंट्स के बहुत ख़िलाफ़ है। तो फिर आपका खालिस्तान का जो ढोल है वो यहाँ कनाडा, अमेरिका और यूरोप में ही पिट सकता है। वहाँ पर तो कांग्रेस की सरकार नहीं आपकी बात सुनने को तैयार, वो तो खालिस्तानी तहरीक से जुड़े हुए लोगों को दहशतगर्द कहते हैं। चलिए, आप कहते हैं ये उनकी गलती है, ये इंडिया में ऐसा ही होता है, यहाँ पे हमें फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, बिल्कुल ठीक है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है आपके पास, लेकिन वहाँ पर तो उनके पास भी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, जो वहाँ की सरकार है वो उनके पास मैंडेट है। वैसे भी जो खालिस्तान का सारे का सारा जो मसला था वो तो कांग्रेस की पिछली सरकारों में हुआ। इंदिरा गांधी की सरकार भी कांग्रेस की थी और उसके बाद भी आने वाली सरकारें भी कांग्रेस की थी। 84 के जो राइट्स हुए, जो दंगे हुए, वो भी कांग्रेस सरकार के ज़माने में थे, जिसकी मैं बहुत मजम्मत करता हूँ। I condemn 84 riots और जीनोसाइड। मैं उसको कुछ भी कहने को तैयार हूँ, क्योंकि उन राइट्स में मेरे Sikh बहन भाई जहाँ पे शहीद हुए, बेगुनाह मारे गए, वहाँ पर मेरे हिंदू बहन भाई भी बेगुनाह मारे गए। मेरे पास कुछ ऐसी स्टोरीज भी हैं पंजाब में, चंद मुस्लिम बहन भाई, चंद क्रिश्चियन बहन भाई जो पंजाबी थे, वो भी उन दंगों में मारे गए, लेकिन मेजोरिटी Sikh बहन भाइयों की 84 में शहीद हुई और उसके साथ साथ एक बड़ी तादाद हिंदू बहन भाइयों की भी शहीद हुई उन उन राइट्स में, उन दंगों में, उन फसादों में, उन जीनोसाइड में, उस माहौल में। मगर सरकारें तो तब कांग्रेस की थी। यहाँ पर अब जो Sikh लीडरशिप के कुछ लोग Khalistan Ideology को बरतते हुए मोदी सरकार या बीजेपी पर जब हमले करते हैं तो वो मुझे बहुत अनफेयर लगता है। इसलिए नहीं कि मैं बीजेपी या मोदी सरकार की परफॉर्मेंस से रिलेटिवली मुतमईन हूँ, मैं हूँ, वो एक अलग बहस है, लेकिन मुझे अपनी पंजाबी Sikh कम्युनिटी की ये बात समझ नहीं आती कि वो मोदी जी के क्यों ख़िलाफ़ हैं, क्योंकि उन्होंने या बीजेपी की सरकार ने कभी किसी किस्म का ना सिस्टमिक ना किसी और तरह से बुरा सलूक किया है पंजाबी कम्युनिटी। और ये पंजाबी कम्युनिटी, ख़ास तौर पर हमारी पंजाबी बहन भाइयों की कम्युनिटी, पंजाबी Sikh बहन भाइयों की कम्युनिटी भारत में बखूबी समझते हैं। मैं भारत में जाता हूँ, गुरुद्वारों में रहता हूँ तबर्रुक के तौर पर। तो इस सारी सूरत हाल में ये बात मेरी समझ से बाहर है कि आखिर ये प्रोपेगेंडा हिंदू कम्युनिटी के ख़िलाफ़ क्यों कुछ सिख लीडरशिप की तरफ से आता है। चलिए, खालिस्तान की आइडियोलॉजी, आपने कहा कि हम खालिस्तान के नाम पर एक अपना अलग देश बनाएंगे। मैंने शुरू में कहा एक पंजाबी होने के नाते मुझे ये ज़रा बोझिल बात लगती है कि मैं इसमें शामिल नहीं हूँ। पंजाबी रियासत बनाने की बात हो तो मैं भी कुछ सोचूं, पंजाबी रियासत बनाने की बात नहीं है। पाकिस्तान का जो मेजर पंजाब है, जो पॉपुलेशन वाइज भी और जो आ, अपने जियोग्राफी के लिहाज से भी, वो भी इसका हिस्सा होना चाहिए ना। उसके बगैर खालिस्तान क्या मानी रखता है? अगर उसकी बात हो तो चले मैं उस पर कोई डिस्कोर्स करूं, समझूं कि ये क्या है। मुझे तो अब बात समझ ही नहीं आ रही कि खालिस्तान क्यों है। क्या उसमें बाकी पंजाबी जो हिंदू पंजाबी हैं, जो सिख पंजाबी, जो हिंदू पंजाबी हैं, जो आ, मुस्लिम पंजाबी हैं, जो क्रिश्चियन पंजाबी हैं, वो क्यों माइनस हैं उसमें से? और उसके साथ साथ जो सिख पंजाबियों की मेजॉरिटी है यहाँ पर भी, वो भी इसकी हामी नहीं। और जो वहाँ पर हैं भारत में, वो मेजॉरिटी तो एक छोटा लफ्ज़ है, वो तो समझिए 99.9% खालिस्तान के हक में नहीं। तो कहाँ बनाना है खालिस्तान? ये बात तो खालिस्तान के पुराने सपोर्टर्स जो कनाडा के मिस्टर मलिक भी अभी रिसेंटली एक इंटरव्यू में कह चुके हैं कि कोई खालिस्तान नहीं चाहिए। तो इस सारी सूरत हाल में खालिस्तान की आप बात कर सकते हैं, चूँकि आपके पास फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, मगर शर्त यही है कि उसके साथ किसी किस्म की वायलेंस की बात ना हो, किसी किस्म की हेट्रेड की बात ना हो। अगर हेट्रेड की और वायलेंस की बात होगी तो फिर एयर इंडिया बॉम्बिंग की जो वो सारी की सारी लड़ी है दुखों की, ट्रेजिडीज़ की, वो साथ आएगी। और जब वो साथ आती है, जब कनाडा के सिक्योरिटी इदारों की रिपोर्ट्स आती हैं, जब कनाडा के पॉलिटिशियंस बोलते हैं, तो फिर हमारी जो यहाँ पे Khalistan Ideology के हामी जो आ, लोग हैं, वो फिर उसके ख़िलाफ़ उठ खड़े होते हैं। वो व्हाट्सएप पर, सोशल मीडिया पर तहरीकें चलाते हैं और ख़त लिखते हैं मेंबर पार्लियामेंटेरियंस को कि भाई खालिस्तान का नाम इसके साथ शामिल ना किया जाए। अगर ये सारी सूरत हाल है तो मैं इस सारे मंजरनामे में ये कहूँगा कि ये जो आइडियोलॉजी है ये किसी सूरत भी एक्सेप्टेबल नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये वायलेंस के साथ जुड़ जाती है और अपने एक जो एक्सट्रीम नैरेटिव है उसके साथ चली जाती है। एक पंजाबी होने के नाते मैं बार बार ये कहता हूँ कि पंजाबी हिंदू बैकग्राउंड के भी हैं, मुस्लिम बैकग्राउंड के भी हैं, सिख बैकग्राउंड के भी हैं और क्रिश्चियन बैकग्राउंड के भी हैं। हम सब एथनिक पंजाबी हैं, हम सब का फेथ क्लब मुख्तलिफ है। मैंने जब बात शुरू की थी तो हम जब कभी यहाँ पर पंजाबी की महफिलों में जाते हैं, जब हम कभी यहाँ पर जो हमारी पंजाबी के रवायती मेले हैं उनमें जाते हैं, तो मुझे वहाँ पर जाकर एक अकलापे का एहसास होता है। मुझे लगता है कि मुझे सिंगल आउट किया जा रहा है। मुझे लगता है कि वहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ जो सिख धर्म के मेरे बहन भाई हैं वही छा रहे हैं और उनको हमारी मौजूदगी कोई अहमियत ही नहीं रखती, उसका जिक्र ही नहीं करते। ख़ास तौर पर ये जो बड़े बड़े मेले होते हैं और कीर्तन होते हैं, उसमें मैं जाता हूँ, मैं अकीदत से जाता हूँ। हज़ारों, सम टाइम एक एक लाख के लोग इकट्ठे होते हैं यहाँ टोरंटो में, मिसिसागा में, हमारे स्टूडियो के पास माल्टन में। लेकिन मैं, मेरा एक क्रिश्चियन दोस्त, मेरा एक हिंदू दोस्त, हम सब पंजाबी भी वहाँ जाते हैं, हमें वहाँ पर सिंगल आउट किया जाता है और हमें यूँ ये तासर दिया जाता है कि जैसे हम पंजाबी नहीं हैं। ये है हमारा बोझ, ये है हमारा अलमिया, ये है हमारा दुख। हम अपने पंजाबी सिख बहन भाइयों से कहते हैं कि हमें भी उतना ही इक्वली आप अपने साथ शामिल कीजिए, क्योंकि हम और आप एक ही डीएनए के हैं, हम और आप एक ही खून के हैं। हमें आप अलग करके खालिस्तान बनाने की बात करते हैं। पॉपुलेशन वाइज तो हम बहुत ज़्यादा हैं, चाहे हिंदू हों, चाहे मुस्लिम्स हों और चाहे क्रिश्चियंस हों। हमें धर्म के नाम पर कोई और दीन या दीन के नाम पर कोई और कंट्री नहीं चाहिए। हमने पाकिस्तान का हाल देख लिया हुआ है। हम सिर्फ और सिर्फ ये चाहते हैं कि हमें अपने साथ शामिल रखें इस पूरी पंजाबी सिविलाइजेशन में, जिसका हम उतना ही बड़ा हिस्सा हैं जितना बड़ा हिस्सा आप हैं। आप रेफरेंडम 2020 की बात करते हैं, आप कर सकते हैं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात है, आप उसकी ऐप बना सकते हैं, लेकिन ये रियलिटी ज़हन में रखिए कि वो ऐप जहाँ पे आप उसको इस्तेमाल करना चाहते हैं उस धरती में वो काबिल कबूल नहीं, और उस धरती के लोगों में यानी पंजाब में, भारत के पंजाब में काबिल कबूल नहीं है। ये बात आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। मगर ये जो काम करने वाले लोग हैं, जो इस तरह की सेपरेटिस्ट बातें कर रहे हैं, उनका मकसद शायद अपनी दुकानदारी करना है या अपने इंटरेस्ट को लेकर आगे चलना है या अपने जो बच्चों को यहाँ पॉलिटिक्स में एडजस्ट करना है। ठीक है, आप ये कीजिए, मगर गलत नैरेटिव के साथ ना कीजिए, क्योंकि एक पंजाबी होने के नाते मैं शदीद विरोध करता हूँ, इसलिए कि एक पाकिस्तानी पंजाबी बैकग्राउंड के आदमी को पाकिस्तान जो मज़हब के नाम पर बना था, उसके नतीजा में सबसे ज़्यादा Sikh बहन भाई मरे थे, शहीद हुए थे 1947 में, जिसको हमारे Sikh बहन भाइयों की ये जो लीडरशिप है सेपरेटिस्टों की, ये याद नहीं करती। ये सिर्फ 84 की बात करते हैं, उससे बहुत बड़ा सानिया है 47 का, उसकी बात नहीं करते, और फिर ये उन्हीं की गोद में जाकर बैठ जाते हैं। मुझे पंजाबी होने के नाते इस पर शर्म आती है, दुख होता है। मैं किसी सूरत भी औरंगज़ेब की ज़ालिमाना पॉलिसियों को नहीं मानता। अगर आप मानते हैं, आप उनके मानने वालों के साथ बैठते हैं, तो आप भी उतने ही कसूरवार हैं। इसलिए कि हमें एक जस्ट सोसाइटी चाहिए। कनाडा एक जस्ट सोसाइटी है जिसमें तमाम धर्मों से, तमाम एथनिसिटी से आने वाले लोग इक्वली ट्रीट होते हैं, होना भी चाहिए। मुझे लफ्ज़ माइनॉरिटी भी बुरा लगता है। हम सब मेजोरिटी का हिस्सा हैं, हम सब इक्वल हैं। There is no minority, there is no inequality. इन्हीं शब्दों के साथ, इन्हीं विचारों के साथ मैं आपको सत श्री अकाल भी कहता हूँ, नमस्कार भी कहता हूँ और खुदा हाफिज़ भी कहता हूँ।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
YouTube पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।